हम अंदेरों में चिपी बेपना ताकत के मालिक है मैंने कोशिश की बहुत ढूनने की कि ये कौन है बट कहीं इसके बारे में कोई इंफोमिशन ने मिली इस एक्टर के बारे में बलोच लग रहा है ये तो जिस तरीके से इसका इसकी शैली और भाव भाव है कैसी है अच्छी है हाँ यार मैं भी एकदम एक्जाक्ली ऐसे ही करना चाहता हूं खूली सिगरेट पीते हुए लडकियों की फोटोस देखके उनको अबजेक्टिफाई करना चाहता थैंक यू इंस्ट्रग्राम पांच बरस तुम्हारी शादी को हो गए है अब तक आउलाद नहीं हुई तो अब क्या होगी जिंदिगी भर सुलगती रहोंगी किली लकरी के तर लेगन पुजारी ने काहता कि भगवान अपने भगतों के साथ वचेतर खेल खेलता है फेक फुंडिट श्पारड उसकी लीला न्यारी है आरे गुली मारो पुजारी को ग्जाक्ली नेवला से कहना कि मैने जो वादा किया है तुम्ही आलाद होगी थाकुर साहब को कुछ पता नहीं चलेगा ख्लैसिक अरुना आर्रे आरी एरानी नहीं आर्रे आरी जाली पहाडी पागल तो नहीं होगी पागल तो तुम हो जाओगी शी इस राइट यूनो तभी तो तुम वहाँ जा कि इस ना नित्या दी नेवला जो है ना बड़ा रिच्वलिस्टिक परसें होता है उससे हर चीज के स्पिसिफिक रिच्वल्स बने हुए उसके लिए ल تو्रश ठलते ही ये शयतान वह जिहरीला नाक अधैरोक का शहजादा ये शयतान अपनी शयतानी प्यास बुजहने के लिए अपनी शाधानी प्यास बुजहने के लिए इपने काले विद्या की शक्ति से वो जेहरीला नाग, बन दर्वाजे की काली गुफाओं से एपने काले विद्या की शक्ति से रात के अधेरे को छीरता गुआ, असोम गाहवालों को गुम्रा कर रहा है नेवला, कौन नेवला? निकल पड़ता है फिर किसी शिकार की तलाज में ना बाइदे वे नेवला बेटी चुट है या यू हर राइट वो अपनी बेटी के साथ अपनी काले विद्या की शक्ती से आसूम गाउवालों को गुमरा कर रहा है नेवला को दीवारे और खिड़किया तोड़ने का शौक होता है और इस लड़की को चिलनाने का वो एक ऐसी बेनाम मन्जिल है जिसके सनाटे में इंसान सिर्फ अपनी ही सांसे और धड़कने महसूस कर सकता है इफ्यू रैम्ली प्रेजेंस बंद दर्वाजा स्टोरी है ये काली पहाडी की ये है काली पहाडी काली पहाडी गुनाहों का एक वीरान खंड़ है और फोर्स रैम्ली बर्दर्स के किसी भी फिल्म में ठाकूर के बिना तो काम होता नहीं अराम से बुडिया तो गिर जाएगी ये इसने बलकुल सही बोला इसकी पतनी को तो बच्चा हुआ है लेकिन वो बच्चा किसका है मेरे साथ चलना होगा अभी इसी वक्त अच्छा ये है अगर की लेक्ष्मी काम्या इस सो मिस अंड़िस्टूड उसे तो बस भूख लगी होती है जिस्म की भूख थाकूर भी लाइट नाइस फिल्म में काम्या के कैरेक्टर के तू ये मैसेज देने की कोशिश की गई है कि लड़कियों को प्रोग्रेसिव नहीं होना चाहिए परन्तु काम्या का काम लग जाता है तू बड़ी खुच किसमत है पीकिंग फ्लास मिलिनियम देखो कैसे सपना को गैसलाइट किया जा रहा है वो तो पागल है ये तो पगली है पगली पगली? फिर सपना देखने लगी? तुम सपने बहुत देखती हो इसलिए माबाब माबाब में तुम्हारा नाम सपना रखती है भीगा भीगा मौसम कर पाए पर हुच ब्रो एस लांग एस शी हैस हर जवानी परन्तु सपना कोई ऐसी वैसी लॉण्डिया नहीं है नेवला के गुरगो की वो एस किक कर देती है काम्या का प्यार प्यार नहीं भटकी वी जवानी का एक नशा है अच्छा और ये क्या है और ये क्या है वट्स तुम वही करो जो कर रहे हो तुम दीवारों को हंप करो हश्मत तुल्लाख खान ने जो वुड़न एक्टिंग की है ना एस यूजल जैसे स्टार्स लाइक मधुबाला अश्वकस्थान से थे भाई आपका अश्वकस्थान से था इस सीन में ना फिजिक्स की सारे रूल्स तोड़ दिये गए है रामसर बदर्स की सारी मुवीज में ये सीलिंग इतनी लोग ही होती है इतनी रात गए है जंगल में आप अकेली डर नहीं लगता आपको मुझे आबादी से दर लगता है जी? या यू तल एम सिस्टर, I can relate to that, I can relate to that आबादी से दर लगता है जी? I understand what you mean girl मुझे आबादी से दर लगता है एक से एक परन तु फिर भी नेवला के साथ गाउवाले वही करते हैं जो कि रूरल साउथ एजिन्स का फेवरेट पैस्टाइम है मॉब लिंचिंग नेवले की मूरती में आग लगते ही अच्छा आप जाएंगी काली पाहाडी आप लगते ही